नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, आज का ये जो अपडेट है इसमें Madhya Pradesh NHM community health officers MP CHO की पोस्ट के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपके साथ यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ। इसमें Nursing के क्वेश्चन इसमें मैंने यहाँ पे कवर किए, साथ ही साथ जीके जनरल नॉलेज के सवाल भी यहाँ पे रहने वाले हैं। और दोस्तों ये पार्ट 11 है, इससे पहले 10 अलग-अलग पार्ट यहाँ पे आ चुके हैं। अगर आप सभी लोगों ने इससे पहले वाले पार्ट्स अभी तक आप लोगों ने वॉच नहीं किए तो कोई भी घबराने वाली बात नहीं है। इसी वीडियो के नीचे आपको जाना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन अलग-अलग 10 पार्ट की लिंक आपको मिल जाएगी। एक एक करके सारे वीडियोस आप लोग वॉच कर लेना। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उनमें मैंने यहाँ पे कवर किए हैं। दोस्तों आज का ये जो अपडेट है काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, सिर्फ महत्वपूर्ण प्रश्न ही इसमें मैंने आप पे कवर किए हैं और इनके आने की उम्मीद आपकी परीक्षा में आपको देखने को यहाँ पे मिल सकती है और हो सकता है क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आपको रिपीट देखने को जरूर मिले। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में आप पे कवर करेंगे। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें और इसके बाद पार्ट नंबर 12 आएगा। इसके बाद कोई भी जानकारी अब आपसे आप ना छूटे, पहले से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें। मध्य प्रदेश NHM CHO हर इंफॉर्मेशन इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। तो बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को, बढ़ जाते हैं अपने पहले सवाल की ओर। तो दोस्तों पहला जो सवाल यहाँ पे जो आप लोगों से पूछा जा रहा है, in an emergency situation the ideal place to feel the pulse is. तो दोस्तों इमरजेंसी सिचुएशन में मीन्स यहाँ पे इमरजेंसी हालात में आइडियल प्लेस आप लोगों से पूछी जा रही और किस चीज़ की आइडियल प्लेस आपसे पूछी जा रही, to feel the pulse, pulse को महसूस करने के लिए। तो चार आपको अलग-अलग ऑप्शंस दे दिए गए। पहला जो ऑप्शन है एपिकल है, दूसरा जो ऑप्शन है कैरोटिड है, इसके बाद डॉर्सेलिस पेडिस है और अंत में जो ऑप्शन है पॉपलाइटियल यहाँ पे रहेगा। तो जल्दी से आप सब लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है आप सभी को बताना चाहता हूँ, कैरोटिड यहाँ पे रहेगा और ये आइडियल प्लेस है पल्स को फील करने के लिए इमरजेंसी सिचुएशन में। और इस सवाल के हिसाब से ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है, तो उसको आप लोग यहाँ पे याद रखें। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। तो दोस्तों अगला जो सवाल है ये फुल फॉर्म है और इसमें आप लोगों से पूछा जा रहा है in A V P U scale P refers to. आपको बताना है ए वी पी यू जो स्केल है इसमें पी का मतलब यहाँ पे क्या रहेगा। तो चार आपको विकल्प दे दिए गए, क्या पी का मतलब पेन है, क्या पी का मतलब पैलर है, क्या पी का मतलब प्रेशर है, क्या पी का मतलब पल्स यहाँ पे रहेगा। तो जल्दी से आप सभी लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जल्दी से टाइप कर दें।
तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है पी जो रेफ़र करता है A V P U scale में पेन को ये रेफ़र करेगा और इस क्वेश्चन के हिसाब से ऑप्शन नंबर ए इसका सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। और दोस्तों इसका जो फुल फॉर्म है अलर्ट वर्बल पेन अनरिस्पॉन्सिव, तो आप सभी लोग इसको यहाँ पे याद रखें और काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, ये परीक्षा में आपका रिपीट आपको देखने को मिल सकता है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों जो अगला सवाल है जो आप सभी लोगों से यहाँ पे जो पूछा रहा है, the pulmonary artery catheter is also called as, तो आपको बताना है पल्मोनरी आर्टरी कैथेटर जो है इसको यहाँ पे और क्या बुलाते हैं। आपको चार ऑप्शन दे दिए गए, Foley catheter, catheter, indwelling catheter, short term catheter और स्वान गैंस कैथेटर। तो जल्दी से आप सभी लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताएँ। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है स्वान गैंस कैथेटर यहाँ पर रहेगा और इस क्वेश्चन के हिसाब से फोर्थ नंबर का ये जो ऑप्शन है इसका राइट आंसर रहने वाला है। पल्मोनरी आर्टरी जो कैथेटर है इसको स्वान गैंस कैथेटर यहाँ पे बुलाया जाता है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों जो अगला सवाल है पूछा रहा है the normal arterial blood pH is, तो आपको पीएच वैल्यू बतानी है आर्टीरियल ब्लड की। तो आपको चार अलग अलग रेंज आपको दे दी गई, सात से सात दशमलव पाँच, सात दशमलव तीन एक से सात दशमलव चार एक, इसके बाद सात दशमलव तीन एक से सात दशमलव चार पाँच और अंत में सात दशमलव तीन पाँच से सात दशमलव चार पाँच। तो जल्दी से आप सभी लोग रेंज बता दें आर्टीरियल ब्लड के पीएच की रेंज यहाँ पे क्या रहने वाली है, तो कमेंट बॉक्स में जल्दी से आप लोग टाइप कर दें। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है seven point three five to seven point four five है और यही रेंज यहाँ पे रहती है। और आप सभी लोग यहाँ पे जो है sorry seven point three five to seven point four five, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर यहाँ पे रहेगा और ये रेंज आप लोग यहाँ पे याद रखेंगे, ये इंपॉर्टेंट सवाल है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। अगला जो सवाल आप लोगों से यहाँ पे जो पूछा जा रहा है, the responsibility of a scrub nurse in the operating room is, तो आप लोगों को बताना है ऑपरेटिंग रूम में स्क्रब नर्स की क्या यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी है? तो चार आपको ऑप्शन दे दिए गए, applying surgical drapes, assisting in gloving and gowning, handling surgical instruments to surgeon, positioning the patient. तो जल्दी से आप सब लोग बता दें स्क्रब नर्स की ऑपरेटिंग रूम में क्या यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी इन चारों ऑप्शन में से यहाँ पे रहने वाली है। जल्दी से आप लोग अपना जवाब कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है handling surgical instrument to surgeon, और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे फॉलो की जाती है ऑपरेटिंग रूम में स्क्रब नर्स द्वारा। और ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के हिसाब से इसका सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। अब बढ़ जाते हैं दोस्तों अपने अगले सवाल की ओर। तो दोस्तों अगला जो सवाल है जो पूछा रहा है, hormone oxytocin is secreted by. तो इंपॉर्टेंट सवाल है, आप सभी लोग को इसका आंसर आना चाहिए, आप सभी को बताना है हार्मोन जो ऑक्सीटोसिन है ये सीक्रेट जो होता है कहाँ, किसके द्वारा ये सीक्रेट यहाँ पे किया जाता है। तो आपको चार अलग-अलग ऑप्शन आपको दे दिए गए, लैक्टिफेरस ट्यूबुल्स, इसके बाद पिट्यूटरी ग्लैंड, यूट्रस और वेजाइना। तो जल्दी से आप सभी लोग यहाँ पे इसका आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। ऑक्सीटोसिन जो हार्मोन है सीक्रेट यहाँ पे होता है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है पिट्यूटरी ग्लैंड है। पिट्यूटरी ग्लैंड द्वारा ये हार्मोन यहाँ पे रिलीज यहाँ पे सीक्रेट यहाँ पे होता है। और इस क्वेश्चन के हिसाब से ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही विकल्प यहाँ पे रहेगा। तो आप सभी लोग उसको यहाँ पे याद आप लोग यहाँ पे जरूर रखें, इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण सवाल यहाँ पे ये रहने वाला है। बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। अगला जो सवाल आप लोगों से पूछा जा रहा है, conjunctival xerosis is caused by the deficiency of. तो आपको बताना है कंजंक्टिवाइटल सेरोसिस जो है किसकी कमी से, किसकी डिफिशियंसी कॉज्ड है। तो चार अलग-अलग ऑप्शंस आप लोगों को यहाँ पे दे दिए गए, vitamin A, vitamin B, vitamin C और विटामिन डी। तो जल्दी से आप सभी लोग अपना आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है विटामिन ए यहाँ पे रहेगा और विटामिन ए की डेफिशिएंसी से, कमी से कंजंक्टिवाइटल जो साइरोसिस है ये यहाँ पे ये हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है और ये महत्वपूर्ण सवाल है, इसको भी आप लोग याद रखें। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर।
अगला जो सवाल है काफ़ी ज़्यादा इजी है, सिंपल है और इसमें आप लोगों से पूछा जा रहा है the richest source of vitamin C is. तो विटामिन सी का आप सभी को सबसे ज़्यादा सोर्स आपको यहाँ पे बताना है इन चारों ऑप्शन में से यहाँ पे क्या विकल्प रहेगा। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिए गए आंवला, ग्रीन लीफ वेजिटेबल्स, मिल्क और रूट्स एंड ट्यूबर्स। तो जल्दी से आप सभी लोग अपना आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें, विटामिन सी का सबसे बड़ा सोर्स इन चारों ऑप्शन में से यहाँ पे क्या रहेगा। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है आंवला है और ऑप्शन नंबर ए इसका सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। इसको भी आप लोग याद रखेंगे, महत्वपूर्ण सवाल है। बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। अगला जो प्रश्न है इसमें पूछ लिया गया है the kind of food on which a person or group lives is called is. तो करीब करीब आप लोगों से ये पूछा जा रहा है the kind of food means एक तरीके का भोजन ऑन विच अ पर्सन और ग्रुप लिव्स, जिस पे कोई व्यक्ति या फिर कोई समूह जीवित रहता है। तो आप लोगों को बताना है इन चारों ऑप्शन में से वो कौन से तरीके का भोजन यहाँ पे रहने वाला है, उसको यहाँ पे क्या बोलते हैं। तो विकल्प आपको दे दिए गए all of the above, diet, dietetics, nutrition. तो जल्दी से आप सभी लोग अपना आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप करें। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है डाइट है और ऑप्शन नंबर बी इसका सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। अब दोस्तों बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। अगला जो सवाल है पूछा जा रहा है which of the following is an example for simple lipid. तो आप लोगों को बताना है सरल जो लिपिड्स रहते हैं इन चारों में से, इनमें से यहाँ पे क्या ऑप्शन यहाँ पे एग्जाम्पल उदाहरण यहाँ पे रहने वाला है। तो आप लोग यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हैं, कोलेस्ट्रॉल दिया है, फॉस्फोलिपिड्स यहाँ पे दिया है, पी यू एफ ए दिया है और ट्राई ग्लिसराइड्स भी आप लोगों को दिया गया है। तो जल्दी से आप सब लोग अपना आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है ट्राई ग्लिसराइड्स यहाँ पे रहेगा और ऑप्शन नंबर फोर सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। सिंपल लिपिड का ये एग्जाम्पल उदाहरण यहाँ पे ये रहने वाला है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। अगला जो सवाल है पूछ लिया गया है the smaller unit of protein which are needed for the formation of new tissues. तो दोस्तों आप लोगों को बताना है स्मॉलर यूनिट यहाँ पे प्रोटीन की क्या रहेगी जो कि मदद करती है नए टिश्यू को फॉर्म होने में, नए टिश्यूज़ को बनने में। तो आपको चार विकल्प दे दिए गए, essential amino acids, Linolenic acid, non essential amino acids, non saturated fatty acid. तो जल्दी से आप सब लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है एसेंशियल अमीनो एसिड यहाँ पर रहेगा और इस क्वेश्चन के हिसाब से जो है ऑप्शन नंबर वन इसका सही विकल्प रहने वाला है। अब दोस्तों बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों अगला जो सवाल है जो आप लोगों से यहाँ पे पूछा जा रहा है, the causative organism of whooping cough is, तो आपको बताना है ऑर्गेनिज्म का नाम, कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म का नाम हुपिंग कफ के लिए। तो आपको यहाँ पे चार अलग-अलग आपको ऑप्शन से दे दिए गए, बॉर्डेटेला वायरस, इसके बाद जो है अगला जो ऑप्शन है Corynebacterium diphtheriae, group A beta haemolytic streptococci, इसके बाद रोटा वायरस। तो जल्दी से आप सब लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें, कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म क्या रहेगा हुपिंग कफ का। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है वो मैं आपको बता देता हूँ, बॉर्डेल्टा डेटेला वायरस यहाँ पर रहेगा और ऑप्शन नंबर वन जो है इसका सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। तो इस वायरस के नाम को आप लोग याद रखें, ये पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म है हुपिंग कफ के लिए और इम्पोर्टेंट सवाल ये यहाँ पर रहने वाला है। बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। अगला जो सवाल आप लोगों से पूछा रहा है, lymphatic filariasis is caused by, तो आपको बताना है लिम्फेटिक फाइलरिस जो है किसके द्वारा ये होता है। तो विकल्प आपको दिए दिए गए all of the above means सभी, इसके बाद बी मलई, इसके बाद बी टिमोरी और बी डी जो ऑप्शन है डब्ल्यू बैंक्रॉफ्टी। तो आप सभी लोग इसका आंसर जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है आपको बता देता हूँ, ऑल ऑफ द अबव यहाँ पर आएगा, ये भी है, ये भी है और ये भी है। तो ऑप्शन नंबर वन इसका सही विकल्प ऑल ऑफ द अबव यहाँ पे रहने वाला है। बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। अगला जो सवाल है पूछा जा रहा है, नवजात शिशु का मूल्यांकन करते समय निम्नलिखित क्रम से महत्वपूर्ण संकेतों को मापना चाहिए। तो आप लोगों को सीक्वेंस बताना है, जबकि नवजात शिशु का मूल्यांकन जब करते हैं मीन्स एग्जामिन करते हैं तो आपको यहाँ पे सीक्वेंस बताना है, क्रम बताना है। Pulse respiration temperature, respiration pulse temperature, respiration temperature pulse, temperature pulse and respiration. तो जल्दी से आप सभी लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। सीक्वेंस यहाँ पे क्या रहेगा महत्वपूर्ण संकेतों को मेज़र करने के लिए नवजात शिशु का।
तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है, पहले रेस्पिरेशन, फिर पल्स, फिर टेम्परेचर। तो ये इसका क्रम है, यही इसका सीक्वेंस यहाँ पे रहने वाला है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही विकल्प रहेगा और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है, इसके आंसर को भी आप लोग यहाँ पे याद रखेंगे। बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। अब दोस्तों अगले जो सवाल हैं जनरल नॉलेज वाले पार्ट से यहाँ पे रहने वाले हैं और जीके के 10 सवाल आप लोगों के कवर किए जाएंगे आपकी MP CHO की परीक्षा में। और ये जो 10 सवाल हैं काफ़ी ज़्यादा इजी हैं, ज़्यादा हाई लेवल के प्रश्न आप लोगों से नहीं पूछे जाएंगे। कॉमन और बेसिक प्रश्न ही आपके जनरल नॉलेज से आपके यहाँ पे रहने वाले हैं। तो क्वेश्चंस का लेवल आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जो क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे कवर किए। Bihu dance belongs to which state, तो आपको बताना है बिहू जो डांस है कौन से राज्य से ये संबंधित है। तो दोस्तों देखिए आसाम राज्य से ये संबंधित है। जब कभी भी आपको पूछा है बिहू डांस तो आपको आसाम इसका आंसर आपको यहाँ पे मार्क करना होगा। इसके बाद दोस्तों अगला जो सवाल है, आयुष्मान भारत योजना प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना नामक योजना में डैश का स्वास्थ्य बीमा देती है। तो आपको बताना है कितने रुपए का स्वास्थ्य बीमा सरकार देती है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना में। तो आप लोग जो है इसका आंसर याद रखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है। 5 लाख रुपए जो है ये स्वास्थ्य बीमा देती है और इस योजना के तहत 5 लाख रुपीस यहाँ पे बीमा इंश्योरेंस के तौर पे यहाँ पे मिलते हैं। तो ये आप लोग यहाँ पे याद रखें, ये सवाल भी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब दोस्तों बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। पूछा जा रहा है वर्ल्ड होम्योपैथी डे, तो आपको बताना है विश्व होम्योपैथी दिवस कब मनाया जाता है। तो 10 अप्रैल इसका राइट आंसर है, ये भी आप लोग यहाँ पे याद रखें। इसके बाद एशियन स्नूकर चैंपियनशिप 2021 विनर, तो आपको बताना है 2021 के एशियन स्नूकर चैंपियनशिप के विनर यहाँ पे क्या है, तो पंकज आडवाणी इसके यहाँ पे विनर रहे थे, तो ये भी आप लोग यहाँ पे याद रखेंगे। इसके बाद दोस्तों जो अगला सवाल है न्यू सीईओ ऑफ ट्विटर, तो आपको बताना है ट्विटर के जो नए सीईओ बने वो कौन बने, तो पराग अग्रवाल बने। और पराग अग्रवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे अपॉइंटमेंट है और ये सवाल जो है आपकी परीक्षा में आ सकता है, इसको आप लोग याद रखें। पराग अग्रवाल ट्विटर के सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यहाँ पे रहने वाले हैं।
इसके बाद दोस्तों अगला जो सवाल है 2021 person of the year by people for ethical treatment of animal, तो आप लोगों से पूछा जा रहा है PETA person of the year 2021, तो आप लोग जो है इसका आंसर याद रखेंगे। आलिया भट्ट इसका यहाँ पे उत्तर है और पीटा पर्सन चुनी गई 2021 के लिए और काफ़ी इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है, तो आप लोग जो है इसको यहाँ पे याद जरूर रखें। बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। पूछा है मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान साड़ियों के लिए प्रसिद्ध है? तो आपको बताना है साड़ियों के लिए मध्य प्रदेश में कौन सा स्थान है, तो चंदेरी है और चंदेरी जो साड़ियाँ हैं मध्य प्रदेश में काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध भी हैं, तो ये आप लोग यहाँ पे याद रखें। इसके बाद दोस्तों मध्य प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया था? तो सबसे पहला विश्वविद्यालय कब यहाँ पे स्थापित किया गया था, कहाँ पे सॉरी यहाँ पे स्थापित किया गया? तो दोस्तों सागर जिले में सबसे पहला मध्य प्रदेश का विश्वविद्यालय स्थापित किया गया और कौन सा था? हरि सिंह गौड़ यूनिवर्सिटी। तो जो है हरि सिंह गौड़ विश्वविद्यालय, तो इसको भी आप लोग यहाँ पे याद रखें, सागर में ये स्थित है और ये मध्य प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय रहेगा। इसके बाद दोस्तों अगला जो सवाल यहाँ पे जो रहने वाला है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, तो भारत के अभी जो चीफ जस्टिस हैं तो यहाँ पे कौन है? एन वी रमन। तो ये आप लोग याद रखें, इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है। और सबसे लास्ट में जो दोस्तों जो सवाल जो मैंने यहाँ पे कवर किया, बचपन बचाओ आंदोलन स्टार्टेड बाय, तो बचपन बचाओ आंदोलन जो है शुरुआत किसने की थी? तो कैलाश सत्यार्थी ने की थी और कैलाश सत्यार्थी इसका राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है। तो दोस्तों Nursing और जीके के कुछ इन्हीं तरीके के प्रश्न जो है आप लोगों के परीक्षा में पूछे जा सकते हैं और काफ़ी सवाल जो है आपको रिपीट देखने को भी ज़रूर मिलेंगे। जो भी प्रश्न मैंने इस वाले वीडियो में और इससे पहले वाले वीडियो में मैंने यहाँ पे कवर किए हैं। और दोस्तों आप सभी को बताना चाहता हूँ ये पार्ट नंबर 11 है और इससे पहले जो है करीब करीब जो है 10 पार्ट आ चुके हैं। तो अगर आप लोगों ने इससे पहले पार्ट्स अभी तक नहीं देखे तो इसी वीडियो के नीचे जाएं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको 10 अलग-अलग पार्ट्स की लिंक आपको मिल जाएगी। सारे पार्ट्स आप लोग एक-एक करके वॉच कर लें। काफ़ी सवाल जो है आपको आपकी परीक्षा में रिपीट आपको देखने को ज़रूर मिलने वाले हैं। और दोस्तों M P C H O papers अगर आप लोग चाहते हैं तो जैसा कि मैंने आपको बताया भी है कि 2019 में 3 शिफ्टों में परीक्षा आयोजित कराई गई थी, तो तीनों शिफ्टों के एग्ज़ाम पेपर आपको मिल जाएंगे। साथ ही साथ 2020 में एक ही शिफ्ट में यह परीक्षा आप लोगों की आयोजित कराई गई, तो ये एक क्वेश्चन पेपर भी मिल जाएगा। और 2021 में दोस्तों दो शिफ्टों में एग्ज़ाम हुआ MP CHO का, तो ये दो शिफ्टों के एग्ज़ाम पेपर भी आपको मिल जाएंगे। तो कुल मिला के ये छः क्वेश्चन पेपर हैं, छः क्वेश्चन की pdf फाइल आप लोगों को मिल जाएगी और इसको आप लोगों को हमसे परचेज़ करना होगा। परचेज़ करने के लिए अमाउंट जो है डेढ़ सौ रुपये रहेगा। डेढ़ सौ रुपये का पेमेंट जैसे ही आप लोग कर देंगे, ये छः क्वेश्चन पेपर की pdf फाइल आप लोगों को मिल जाएगी। परचेज़ करने के लिए आप सभी लोग को हमारे WhatsApp नंबर पे आपको हमें मैसेज करना होगा। हमारा चैनल का WhatsApp नंबर है seven four one double five four three six five nine, seven four one double five four three six five nine. आप सभी लोग हमारे इस WhatsApp नंबर पे मैसेज कर दें, आप सभी लोग परचेज़ कर लेना। वन फिफ्टी रुपीज़ का आप लोग पेमेंट कर देना। ये छः क्वेश्चन पेपर की pdf फाइल आपको मिल जाएगी। 2019, 2020 और 2021 से कौन-कौन से प्रश्न और कौन-कौन से टॉपिक से सवाल आप लोगों के पूछे गए थे, ये सारी जानकारी आपको पेपर्स में आपको मिलने वाली है। और दोस्तों काफ़ी सवाल जो है इन पेपर से आपको आगे रिपीट देखने को भी ज़रूर मिलेंगे। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें, ये अपडेट कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और आगे जो है और भी पार्ट आपको मिलने वाले हैं और इससे पहले वाले पार्ट भी आप लोग जो है वॉच कर लें। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मैंने आपको दे दी, चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें। Part number 12 MP NHM CHO के लिए इसी तरीके से आगे पाते रहें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.